hi friends, khana khajana kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ pizza recipe. Friends, ये कितना अच्छा और टेस्टी दिख रहा है ना, बिल्कुल बाहर जैसा दिख रहा है, market jaisa. क्यों नहीं आज हम market jaisa pizza घर में बनाकर ट्राई करें। तो चलिए friends, बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बर्तन लिया हमने, उसमें एक कप मैदा लिया, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच शक्कर, एक छोटा चम्मच baking powder, आधा छोटा चम्मच baking soda. इन सबको हम मिक्स कर लेंगे एक साथ। friends, हम आटे को दही से गूँथेंगे। फ्रेश दही है, घर की बनी हुई दही, खट्टी दही बिल्कुल ना ले, इसके लिए हमें फ्रेश दही चाहिए। हम थोड़ा-थोड़ा डालकर इसे दही से ही गूँथ लेंगे। दो चम्मच फिर से डालेंगे और इसका हम एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। देखिए friends, कितना सॉफ्ट है ये। अब हम इसके अंदर चार से पाँच चम्मच ऑयल डालेंगे और इसे मसल मसल कर चिकना कर लेंगे ताकि हमारा डो है जो ऑयल एब्जॉर्ब कर सके। चलिए friends, हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रेस्ट करने के लिए रख देते हैं ताकि हमारा डो है जो फूल जाए। ये हमने कढ़ाई ली है, आज हम कढ़ाई में pizza बनाने वाले हैं। ये मैंने गहरी कढ़ाई ली है friends, इसके लिए हमें गहरी कढ़ाई ही चाहिए। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे। friends, आपको ये नमक काले दिख रहे होंगे क्योंकि ये मैंने बहुत बार बेकिंग में यूज़ कर लिया है। इसे हम फैला लेते हैं। friends, आपके पास स्टैंड ना हो तो आप इस तरह की कटोरी एक रख लीजिए, पर मेरे पास स्टैंड है पर मैं उसमें स्टैंड रख रही हूँ। इस तरह से फिट कर लें और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर दस मिनट के लिए गर्म होने देंगे। चलिए friends, पंद्रह मिनट हो गए, हमारा डो भी अच्छी तरह से फूल चुका है, देखिए, और एकदम सॉफ्ट हो चुका है। इसे एक बार मसल लेते हैं और इसे दो, दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं और इस तरह से दो लोई तैयार कर लेंगे। प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा मैदा छिड़केंगे और लोई को इसके ऊपर कोट कर लेते हैं और इसे जैसे हम रोटी बेलते हैं उसी तरह बेल लेंगे। बट हमारा ये डो ठीक रहेगा, रोटी मोटी चाहिए हमें, रोटी की रेसिपी पतली नहीं चाहिए हमें ये। देखिए friends, मैं आपको दिखा देती हूँ, इतनी मोटी हमें चाहिए, इससे ज़्यादा पतली ना करें और ना ही इससे ज़्यादा मोटी करें, नहीं तो हमारा pizza भी कच्चा रह जाएगा।
अब हमने एक फोक लिया है, यानी कि कांटा वाला चम्मच, जिससे हम इसमें खड्डा कर देंगे। friends, हम बाहर से जो पिज़्ज़ा पाव लाते हैं उसमें देखिए इसी तरह से डॉट्स रहते हैं, जिससे हमारा पिज़्ज़ा पाव फूलेगा नहीं। ये मैंने प्लेट ली है, आज हम प्लेट में बनाएंगे। प्लेट को हम तेल से ग्रीस कर लेते हैं। हम पिज़्ज़ा बेस को इसमें डालेंगे और इसे साइड साइड से खड्डा कर कर एक इसे गोल तैयार करेंगे। देखिए इस तरह से साइड साइड में हम खड्डा कर देंगे। अब हम इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे अपना। friends, अगले वीडियो में मैं आपको पिज़्ज़ा सॉस की रेसिपी ज़रूर अपलोड करूंगी। इस तरह से फैला लें। अब इसके ऊपर हम चीज़ डालेंगे इस तरह से घसकर। friends, आप मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये चीज़ था, इसके लिए मैंने ये यूज़ किया है। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ करें। इसके ऊपर हम शिमला मिर्च रखेंगे। मेरे पास पीली वाली थी, इसलिए मैंने पीली वाली। आपके पास जो हो आप वो अवेलेबल यूज़ कर सकते हैं। ये लाल वाली शिमला मिर्च लगाई हमने, ये थोड़ी सी हरी वाली। friends, इस तरह लगाने से ये बहुत ही कलरफुल दिखता है हमारा पिज़्ज़ा। ये कांदा लगाया हमने स्लाइस में काट के। friends, ये बनाना बहुत आसान है, आप एक बार बनाकर घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बिल्कुल market jaisa hi lagta है खाने में। एक बार आप बनाएंगे तो market से कभी नहीं लेके आएंगे पिज़्ज़ा खाने के लिए। अब हम इसके ऊपर फिर से चीज़ घस कर डाल देते हैं। friends, चीज़ ज़्यादा डालिए क्योंकि चीज़ इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है चीज़ का। चीज़ से ही हमारा पिज़्ज़ा टेस्टी बनता है। ये हमने chilli flakes थोड़ा सा डाला। हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, बहुत ही सावधानी से खोलें। अब हम इसके अंदर अपना पिज़्ज़ा का जो प्लेट हमने तैयार किया वो इसमें रख देंगे। बहुत ही सावधानी से रखिए friends, बहुत ही गर्म है ये। और friends, हम इसे ढक देंगे। अब इसे 10-15 से 20 मिनट के लिए हम इसी तरह बेक होने देंगे। friends, सबके गैस का फ्लेम अलग-अलग होता है, आप इसे बीच-बीच में ज़रूर चेक कीजिएगा, कहीं आपका ये बेक जल ना जाए। चलिए friends, 20 मिनट हो गए, हम चेक कर लेते हैं। वाह, देखिए friends, कितना अच्छा दिख रहा है ना हमारा पिज़्ज़ा। चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखने में कितना अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल बाहर market jaisa दिख रहा है ना। सावधानी से निकालें।
देखिए friends, हमने अपना pizza निकाल लिया, इसे हम कट कर लेते हैं। आपको कट कर कर दिखाती हूँ कितना टेस्टी और अच्छा बना है हमारा pizza. देखिए friends, कितना अच्छा दिख रहा है, कितना चीज़ी बना है हमारा pizza. Friends, आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ friends, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.